Judiciary. मेरा नाम है Apurva Vats और मैं आप सभी के लिए बहुत सारे सेशंस लेकर आती हूँ, चाहे बात हो लीगल अपडेट्स की या बात हो जॉब अलर्ट्स की या बात हो इस तरीके के सब्जेक्ट्स की जो आपके Law Exams के अंदर आते हैं। बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट जो Judiciary के लिए भी ज़रूरी हैं, Law Exams के लिए भी ज़रूरी है, या फिर जो लीगल वैकेंसीज आती हैं उनके लिए ज़रूरी होती हैं, या आपका ऑल India बार एग्जाम है उसके लिए ज़रूरी होती है। तो उनमें से एक बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट है, एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, क्योंकि इन सब की शुरुआत तब होती है जब हम वकील बन जाते हैं, हम एडवोकेट बन जाते हैं। और जब हम एडवोकेट बनते हैं तो हम बार काउंसिल में जब अपना रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं तो पता नहीं आपके साथ ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है, बट मेरे टाइम पे ऐसा हुआ था जब मैं रजिस्ट्रेशन कराने गई थी तो शपथ ली गई थी, एक ओथ सेरेमनी होती है कि जहाँ पर हर एडवोकेट क्या करता है, ओथ लेता है कि उसको क्या क्या करना चाहिए, किस तरीके से करेगा, ये सारी चीज़ें वो वहाँ पर बोलता है। क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ था कि आपने ओथ ली थी? Yes. So good afternoon everyone, good afternoon everyone. तो आ, अगर आप अपने ऑल India बार 18 को देना चाहते हैं या अपकमिंग कोई भी एग्ज़ाम को देना चाहते हैं जहां पर आपका ये सब्जेक्ट आता है यानी कि professional ethics, तो आज वन गो के अंदर हम पूरा professional ethics के कंप्लीट करेंगे कोर्स को, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट केसेस को भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि यूजुअली इस सब्जेक्ट में से आपके क्या आते हैं, केस लॉज आते हैं। ऐसा नहीं हुआ था, शपथ नहीं खाई थी भाई? मैं तो जब रजिस्ट्रेशन अपना दिल्ली में कराया था तो वहाँ पर इस तरीके की एक ओथ सेरेमनी थी कि जब सबको सर्टिफिकेट देने से पहले तो सभी ने ओथ ली थी कि ऐसे ऐसे कुछ इंग्लिश में वो पूरा है, कुछ दस लाइनें हैं, चंद लाइनें हैं, वो रिपीट की थी चेयरमैन साहब ने और फिर हमने उनके पीछे रिपीट किया था and then we got our certificates. ऐसा कुछ हुआ था। ओ my God, यानी कि द वो कभी कभी हो गया तो उस लकी उसमें एरिया में मैं भी थी। <laughs> चलो जी, तो आज हम एक बहुत ही बेहतरीन सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं और ये वैसे भी एग्जाम में ना भी आए तो भी हमें पढ़ना ज़रूरी होना चाहिए, पता होना चाहिए क्या the professional ethics and cases of professional misconduct under the Bar Council of India, यानी कि we should, we all should acknowledge about all misconducts which are covered under the Bar Council of India के क्या रूल्स हैं, professional ethics क्या है और किस तरीके से हमें प्रैक्टिस करनी है, what are our responsibilities as an advocate, what are our duties, ये क्या है, इन सब के बारे में हमें पता होना चाहिए, तभी हम अपने प्रोफेशन को अच्छे से कर पाएंगे, है ना। हम लोग तो अप्लाई किए और घर पे आ गए थे, तो रुकना पड़ता है भाई, रुकना पड़ता है, देखना पड़ता है, चीज़ों को ऑब्जर्व करना पड़ता है। और ये जो वर्दी हमें मिली है, देखो सबकी एक वर्दी होती है और एक एडवोकेट को बोला जाता है ऑफिसर ऑफ the court. हम कोर्ट के क्या हैं, ऑफिसर हैं, और हमें वर्दी दी गई है काला कोट। काला कोट हमारी पहचान है और जिस तरीके से हम दूसरों के लिए केसेस को लड़ते हैं, उनके लिए कंटेस्ट करते हैं, किस तरीके से कंटेस्ट करते हैं, कैसे हम हेल्प करते हैं और किस तरीके से अपनी प्रैक्टिस को करते हैं, वो हमारे professional ethics के अंदर आता है, राइट right?
राइट? तो चलिए आज हम इस सब्जेक्ट को पूरा की पूरा कंप्लीट करेंगे with all important case laws. Number one, number one चीज पर हम लोग चलेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट पे। थोड़ा सा जान लेते हैं इस एक्ट के बारे में, स्टैट्यूट के बारे में, बार काउंसिल ऑफ India के रूल्स के बारे में जान लेते हैं थोड़ी सी, थोड़ी सी बातें। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, if I talk about the legal profession, the legal profession is considered as a noble profession. Society में पहली बात नोबल प्रोफेशन तो है, साथ ही साथ थोड़ा सा ऐसा प्रोफेशन भी है जो लोग कहते हैं अरे लड़की वकील है, बड़ी तेज होगी। क्या ऐसी चीज़ें सुनने को मिली हैं? सच बताना, क्योंकि बीइंग, uh, मेंबर ऑफ सोसाइटी मुझे तो ऐसी चीज़ें सु-, सुनने को मिली हैं। या भाई उनका लड़का तो वकील है, बच के रहो उनसे। थोड़ा सा एक इम्पैक्ट है, सोसाइटल इम्पैक्ट है, है ना। बहुत ही तेज़ होगा भाई, इससे पंगा मत लो। हाँ हाँ वकील है, जबान तो चलाओगी। यहाँ अपनी वकालत मत दिखा, अपनी वकालत जाके कहीं और दिखाना। क्या ऐसी कुछ चीज़ें, चीज़ें सुनने को मिली हैं? Yes yes, many times, many times. मुझे भी, मतलब मैंने कहा मैं वकील नहीं भी होती तो ये बात मैं सही कह रही हूँ। वकील क्या होता है यूजुअली जब अपने घर में बात करते हैं तो बोलते हैं भाई इसको तो बोलने की आदत है, आर्ग्यूमेंट करने की आदत है, घर में कोर्ट लगा देता है ये तो, घर में कोर्ट लगा देती है ये तो, इसकी ज़बान तो वकील की तरह चलती है। तो ये कुछ चीज़ें हम आम डेली बेसिस पे सुनते हैं और अब हम यूज टू हो चुके हैं। हम कहते हैं कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बोलते रहो। ये बात अगर मैं किसी वैलिड पॉइंट को बोल रही हूँ तो मैं वकील ना भी होती तो भी इस वैलिड पॉइंट को ऐसे ही रखती जैसे आज रख रही हूँ। This is my way of putting anything in front of anyone. So इसमें मेरी पढ़ाई, yes I am well aware, I am well acknowledged, I know the laws, I know the rules, I know my duties and I know your duties also. ये फ़र्क है। मैं आपकी ड्यूटी भी जानती हूँ कि आपको क्या करना चाहिए था। This is my power. और मुझे ये भी पता है कि अगर मेरे राइट्स का उल्लंघन होता है, मेरे राइट्स को क्या करते हैं, मेरे राइट्स को कोई तोड़ता है, मेरे राइट्स का कोई वायलेशन करता है, तो मैं क्या कदम उठा सकती हूँ। बस इतनी सी तो एक्स्ट्रा जानकारी है आप सबसे ज़्यादा। Yes, I am a proud lawyer, I am a proud advocate, legal counsellor, legal adviser. Yes, and I am proud to be an advocate. बोलते रहो, वकील की तरह ही चलती है मेरी ज़बान, तो वकील हूँ तो चलेगी नहीं, डॉक्टर है तो इलाज करता है, तो वकील है तो वकालत तो करेगा ही। तो शर्माना नहीं, घबराना नहीं, एकदम और अच्छे से जवाब देना है। आ, मैं एक बार कमेंट्स देख लेती हूँ। <laughs> आ, ये सब तो सुना मैनी टाइम्स। कहते हैं, आ, कहते हैं सब जगह वकील, वकील साहब। अरे यार ये तो बहुत अच्छी बात कही है ना, ये सुनने को मिलता है वकील साहब और वही कैसे हो, तो थोड़ा एकदम सीना चौड़ा हो जाता है वकील साहब सुन के। अपार्ट दिस, ये हमने कर ली इधर उधर की बातें, आइए थोड़ा सा जान लेते हैं इस Advocates Act के बारे में, बार काउंसिल ऑफ India के रूल्स के बारे में। अगर कनेक्ट करते हो ना मुझसे तो मुझसे जुड़ते रहो, ठीक है, मेरे साथ ज्वाइन, अ, मतलब मेरी डेली क्लासेस लो, तभी हम लोगों की फैमिली बड़ी हो पाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, है ना। आ, जानकी, मैं तो यही सुन सुन के मैंने प्रोफेशनल <laughs> कर लिया।
मैं तो यही सुन सुन के मैंने यही प्रोफेशनल कर ली। यस, ये सबसे बढ़िया बात है, यानी कि अपने कहते हैं ना, I guess अगर मैं ठीक बोल रही हूँ, अपने प्रहार को अपना आहार बना लो, ऐसा कुछ, तो वही वाली बात हो गई। चलिए, तो ये एक नोबल प्रोफेशन तो है ही by society, and the fundamental prerequisite of any profession is a good ethics. अगर हम बात करें तो हर प्रोफेशन में ethics की बात होती है। If you are a doctor, आप लॉयर हो, आप टीचर हो, आप एजुकेटर हो, हर चीज़ की एक ethics होती है, मॉरल्स होते हैं जिनको आप फॉलो करते हैं, असूल होते हैं। सो मेंटेन उस प्रोफेशन को, लीगल प्रोफेशन की नोबिलिटी को मेंटेन करने के लिए ये ज़रूरी है कि ऑब्जर्व किया जाए कुछ प्रोफेशनल नॉर्म्स को by those who adopt this profession. जो इस लीगल प्रोफेशन को अडॉप्ट करते हैं, they should also know the all you know ethics and professional norms of this profession, right? आगे चलते हैं। The adherence and observation observance of the set of professional norms can also be referred to as professional ethics भी बोलते हैं इन प्रोफेशनल नॉर्म्स को। एंड these ethics are principles. ये ethics क्या हैं? वो प्रिंसिपल हैं, वो उसूल हैं जो एक पर्सन के बिहेवियर और ग्रुप ऑफ प्रोफेशनल एनवायरनमेंट को बनाते हैं। अगर आप, मैं, ये सब, अगर हम सब अपनी फ्रेटर्निटी, लॉयर फ्रेटर्निटी, हम हमारे प्रोफेशन के अंदर अगर एक, एक आ, आ, क्या होते हैं कि यूनिटी नहीं होगी, एकता नहीं होगी, तो हम नहीं बन, जैसे बूंद बूंद से बनता है समुंदर, सिमिलरली अगर ऐसे ही सारे प्रोफेशन वाले जुड़कर एक दूसरे से अच्छा बिहेवियर करें, एक फ्रेंडली माहौल बनाए, एक हेल्दी इन्वायरमेंट बनाए, एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, तो यहाँ पर एक प्रोफेशनल इस तरीके का ग्रुप बनता है, एक अच्छा इन्वायरमेंट बनता है। और वो कब बनता है? जब एक इंडिविजुअल अपनी professional ethics को याद रखता है, अपने मॉरल्स को याद रखता है और अच्छी तरीके से अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करता है, है ना। अगर चिट्टी वाली रेड चिप लग जाए तो एक इंसान बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है, बट हमें हमेशा उस ग्रीन चिप पे ध्यान देना है जिससे हम हमेशा पॉजिटिव रहें। वो रेड चिप के आसपास नहीं जाना जो हमें एक नेगेटिव पर्सनालिटी बना देता है। अच्छा, जानकी कह रही है मुझे तो लोग बिना डिग्री के भी वकील बोलते थे। अरे यही तो फिर मज़ेदार बात है। पता है क्यों बोलते होंगे? क्योंकि आप सही का साथ देते होंगे, या क्योंकि आप ये बता देते होंगे कि क्या सही है क्या गलत है, सच का साथ देते होंगे शायद, इसीलिए ऐसा सुनने को मिलता है उन लोगों को। आगे चलते हैं। It provides rules how a person should act towards other people, other लोगों से, अदर इंस्टीट्यूशन से कैसे आपने बिहेव करना है, कैसे आपने एक्ट करना है, और एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर। आप कोर्ट के अंदर है, you can't go, you can't go without court, नहीं जा सकते। कोर्ट के अंदर जाओगे तो कोर्ट का डेकोरम, डिसिप्लिन मेंटेन करके रखना है। कोर्ट के अंदर घूमोगे तो भी डिसिप्लिन अलग हो जाएगा। अपने चैम्बर के अंदर बैठे हो तो आपका डिसिप्लिन ethics अलग होंगे। आप किसी और के ऑफिस में बैठे हो then you should have to perform very very ethically.
The advocate in India are governed by, जो हमारे भारतीय लॉयर्स हैं वो advocate act 1961 से गवर्न होते हैं। Further the advocates act provide the establishment of state bar council. और हम लोग कैसे होते हैं? अपनी अपनी स्टेट बार काउंसिल से और बार काउंसिल ऑफ इंडिया से हम लोग क्या होते हैं? गवर्न होते हैं। सबसे पहले जैसे हम वकील की डिग्री पूरी करते हैं, एलएलबी को कंप्लीट करते हैं, तो हम अपने लोकल स्टेट बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराते हैं और अब जैसे कि एआईबी का एग्जाम देकर, पेपर देकर ऑल ओवर इंडिया में अपने आप को पूरे एडवोकेट समाज के अंदर हम लोग अपने आप को एनरोल कर लेते हैं। And section 3 and 4 of the advocate act respectively. तो हम इस सेशन के अंदर कवर करेंगे सारे important sections as well as the case laws. ठीक है जी, चलिए जी आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, थोड़ा सा और पढ़ते हैं। नॉट कंप्लाइंग, अगर कोई भी professional ethics और नॉर्म्स को कंप्लाई नहीं करता उसे क्या कहलाया जाएगा कि उस बंदे ने क्या किया है, मिसकंडक्ट किया है, यानी कि कुछ गलत किया है और उसने रूल्स को अच्छे से फॉलो अप नहीं किया है। Professional misconduct is nowhere defined in the in the nowhere defined in the 1961 Act of Advocate Act. कहीं पे भी मिसकंडक्ट की डेफिनेशन नहीं दी हुई। मिसकंडक्ट आपको तभी पता चल जाएगा जब हमें कंडक्ट्स पता होंगे, हमें जब professional ethics पता होंगे तो हमें वो पता चल जाएगा जो, जो भी वकील इस professional ethics के अंदर नहीं चलेगा, that is considered to be all the misconduct. आगे चलते हैं। Even the bar council is silent about what is actually the, uh, professional misconduct. Bar council भी ये बताने में असंभव है कि मिसकंडक्ट है क्या। अब यार गलत, हम तो सही चीज़ों को बताएँगे कि ये सही चीज़ है, बाकी सब गलत है, ये मिसकंडक्ट है। कोई किसी भी तरीके से कोई इन जैसो इन जैसी चीज़ की कोई डेफिनेशन तो नहीं बन सकती है। तो कंडक्ट है can be considered as unacceptable, कोई भी ऐसा बिहेवियर जो कि अनएक्सेप्टेबल है, इम्प्रॉपर है, specially done by a professional person. एक छोटा सा किस्सा बना बताती हूँ कि हम लोग क्या कर रहे थे, आ, हम लोग एक ट-, वो कर रहे थे, आ, सीट, कोर्ट के अंदर सीट्स होती हैं, तो मैं और मेरी फ्रेंड, मतलब मेरी फ्रेंड एक थी, वो सीट परचेज कर रही थी। कोर्ट में आप तो चैम्बर्स ले सकते हैं, आपके पास सीट का भी प्रोविजन होता है। तो वो सीट परचेज कर रही थी और उन्होंने कहा कि उसने बेचारी ने पैसे भी दे दिए किसी और लॉयर ने, उसके साथ धोखाधड़ी करके एक अनऑथोराइज सीट उसको बेच दी। तो मैं उसके साथ बार काउंसिल स्टेट, जो भी हमारे ऑफिस डिस्ट्रिक्ट का स्टेट बार काउंसिल ऑफिस था, तो हम, मैं उसके साथ ऑफिस गई जस्ट टू हेल्प हर कि वो उसका साथ देने के लिए। और वहाँ पे क्या कहा, जो वहाँ के सेक्रेटरी थे उन्होंने बोला एक्चुअली हम अनअवेयर हैं भाई, इतना बड़ा कोर्ट है, कहाँ कहाँ पे क्या चीज़ है। उन्होंने कहा आपने ये वाली सीट क्यों परचेज करी है, तो अनऑथराइज्ड है। हमने कहा कि सर हमें नहीं पता था। उस एडवोकेट ने कहा कि मेरी 20 साल से सीट है, ये है वो है, प्रॉपर उसने प्रूफ दिखाए and that's why we bought. कह रहे ऐसे तो आप एक काम, ऐसे तो एक काम करो, गेट नंबर 1 के पास ले लो। एंड वी एक्चुअली थॉट कि गेट नंबर 1 के पास कोई जगह होती होगी कि जहाँ पे सीट्स वगैरह मिलती होगी। तो उसने क्या करा, जब हमने तो मैंने ही रिस्पॉन्ड कर दिया, मैंने कहा सर आप बताइए कहाँ पर है ये जगह। और सब लोग वहाँ पे जितने मौजूद थे, इंक्लूडिंग दैट सेक्रेटरी, दैट, इमोरल पर्सन वो हंसने लग गया कि हाँ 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 देखो देखो गेट नंबर वन के सामने भी ले सकते हैं। और एक्चुअल में gate number one is a entry gate और वहाँ पे पार्किंग एरिया में बोल रहे थे कि पार्किंग में ले लो तुम सीट, अनऑथराइज खरीदते हो तो। अब ये सोचिए कि उसने इतने भरे समाज में इतने सारे वहाँ पर लोग बैठे हैं और उसने इस तरीके की बात कही और एक हम लोगों को हंसी का पात्र बना दिया। क्या आपको नहीं लगा कि ये कोई inappropriate behaviour instead of teaching us, instead of guiding us कि यार कहाँ लेना चाहिए आपको, आप क्या करना चाहिए, उसने हम दो लड़कियों का मजाक उड़ाया। और ऐसा करते भी हैं। वी हैव टू फेस, अगर मैं लेडी लॉयर्स की बात करूँ, yes we have to face such kind of stupid behaviours in court. और उसके बाद मैंने उसको बोला, फिर जब मुझे लगा कि अच्छा ये तो कुछ अलग ही बात हो गई है और भाई हमें हमारे ऊपर ही हंसी उड़ रही है, तो मैंने बोला, मैंने कहा सर आपसे ये इस बिहेवियर की मुझे उम्मीद नहीं थी कि आपने गेट नंबर वन को पार्किंग वाली जगह पर एक लेडी को ये सजेस्ट किया कि सीट ले लेनी चाहिए। तो सर अगर आप अलाउ कर देते हैं तो हम पार्किंग एरिया में भी सीट लेने को तैयार हैं। And everybody stops laugh laughing at that point of time. तो यही मिसकंडक्ट है। Being a senior advocate, being a senior advocate, he acted like that, he insulted two women in front of everyone who is sitting in the committee, who is sitting in the meeting, है ना, राइट। तो ये कुछ बात हुई। तो यहाँ पर आ, जवाब देना भी आना चाहिए और बहुत ही रिस्पेक्टफुल तरीके से डिग्नि डिग्निटी को बचाए रखे अपने, जवाब देना चाहिए। और जवाब ऐसा दो कि अगले सामने वाले बंदे का मुंह बंद हो जाए। ये होता है लड़ना और प्रोवोक करना, तो दुनिया बैठी है, but you have to act smartly in every situation with all your dignity, with all your respect, with all with all due respect आपको करना होता है, ठीक है। And this is not always about profession, this is also about the personal life, the family life, the office life. Okay, agree करते हो कि नहीं करते हो? मानते हो कि नहीं मानते हो? मानते हो ना? तो अच्छा सा कमेंट कर दो फिर। In the legal sense it means an act done is wilfully with wrong intention. अब देखो इस बंदे की क्या थी, ये मैंने आपको वाकया इसलिए बताया कि उसकी जानबूझ के उसने ऐसी हरकत करी कि सब लोग हंसे, तो वो उसने जान के किया एक गलत इंटेंशन के साथ कि जो पीपल एंगेज है लीगल प्रोफेशन में, जो कि क्या करते हैं, बिट्रे करते हैं क्लाइंट्स का कॉन्फिडेंस, अटेम्प्ट करते हैं प्रैक्टिस, फ्रॉड प्रैक्टिस को करते हैं अटेम्प्ट, या डिसीव करते हैं कोर्ट को और द एडवर्स पार्टी को और हिज काउंसिल। अब ये सारी चीज़ें ये हैं कि कई बार वकील भी बिक जाते हैं, ये एक हार्ड ट्रूथ है, यस वकील भी बिक जाते हैं। या एक चीज़ और है कि जहाँ पर क्या होता है कि हम क्या करते हैं, फ्रॉडुलेंटली केसेस को लेते हैं, डिसीव करते हैं, किसी को ठगते हैं, तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए आपके प्रोफेशन के अंदर।
Right? In other words, it can be said that any act which disqualifies advocate to continue legal profession considered as professional misconduct. एक professional misconduct एक एडवोकेट को क्या कर सकता है, उसका लाइसेंस भी रद्द कर सकता है। तो हम जानेंगे इन सभी चीजों के बारे में relating to the Advocates Act. Now moving forward, हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए what are the duties of an advocate. एक अधिवक्ता की, एक एडवोकेट की ड्यूटी क्या है। Why I am not using the word lawyer, why I am using the word an advocate? Because lawyer वो होता है जिसने अपनी डिग्री तो कंप्लीट कर ली होती है लेकिन अभी तक उसने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया होता है, मतलब he is not legally authorised to practice. और जब वो अपना एनरोलमेंट करा लेता है और जब वो लीगल हो जाता है प्रैक्टिस करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए, केस के लिए लीगल हो जाता है, तो तब वो एडवोकेट बन जाता है। सो दैट्स वाई हम एडवोकेट शब्द को यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। यस, because अभी रजिस्टर हो गए हैं बार काउंसिल में। वेरी गुड। बैरिस्टर जो अपनी डिग्री कहाँ से, बाहर फॉरेन देश से करके आया है, ब्रिटेन वगैरह से करके आया है, दैट इज बैरिस्टर। तो अलग-अलग, अ, नाम है, बुलाया जाता है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। ड्यूटीज क्या है? The advocates in India are governed by Advocates Act 1961। हम सभी लोग advocate act 1961 से गवर्न होते हैं। Bar Council of India created by the parliament. एक बार काउंसिल ऑफ इंडिया कहाँ किसने क्रिएट करा? पार्लियामेंट के द्वारा क्रिएट किया गया। advocate act अंडर के, के क्रिएट किया गया। और एक ही स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि ऑफिशियल लीगल बॉडी है, ऑफिशियल लीगल बॉडी है जो रेगुलेट करती है, रिप्रेजेंट करती है इंडियन बार को। इंडिया की जितनी भी बार्स हैं उन सबको रिप्रेजेंट करता है कौन? The Bar Council of India. And is prescribes the standards of professional conduct. Etiquette क्या बताता है? ये बताता है प्रोफेशनल कंडक्ट क्या है, एटिकेट क्या है, क्या डिसिप्लिनरी जुरिस्डिक्शन है, ये सारी चीजें कौन बताता है? That Bar Council of India under the Advocates Act 1961। अब बात करते हैं सेक्शन 49, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन इसमें से जरूर आ सकता है। Section 49 clause 1 sub clause C of Advocates Act 1961 empowers Bar Council of India को ये क्या देता है? शक्ति देता है, शक्ति देता है टू मेक रूल्स, कि वो रूल्स बना सके, एम्पावर करता है बार काउंसिल ऑफ इंडिया को कि वो रूल्स बना सके जो कि स्टैंडर्ड सेट कर सके प्रोफेशनल कंडक्ट के, एटिकेट के, to observe by the advocates. Right, important section, write it down, write it down. Then such rules are mentioned under the chapter 2nd part 6 of the Bar Council of India Rules 1975. 1961 का ये है, फिर बार काउंसिल ऑफ इंडिया 1975, और ये वहां पर लिखा है, अगेन इंपॉर्टेंट, जो आपको क्वेश्चन आ सकता है।
आगे चलते हैं। The rules mentioned on the standards of professional conduct and etiquette shall be adopted as a guide. सबको पढ़ने चाहिए, सारे Advocates को जो भी law फील्ड के अंदर लिटिगेट कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उन सभी को एज अ गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे, उन सभी को पढ़ना भी चाहिए, राइट। यहां तक समझ में आया? जल्दी बताइए, यस और नो। यहां तक आई बात समझ में? अब ऐसे कुछ रूल्स हैं जो बार काउंसिल ऑफ India, वो जो etiquette, behaviour and conducts, professional conducts के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो ऐसे कुछ रूल्स हैं जो हर अधिवक्ता को पूरे करने चाहिए, उनके ऊपर काम करना चाहिए और उनको फॉलो करना चाहिए। So some of the rule laid down the Bar Council of India chapter second part 6 के अंदर क्या है? नंबर 1 कि वो डिग्निफाइड मैनर में कोर्ट के सामने रहेंगे, with dignified language, with dignified, uh, dress code, with dignified behaviour court के अंदर वो रहेंगे, जानवरों की तरह नहीं, एक अच्छे इंसान की तरह, मॉरलिस्टिक इंसान की तरह। And to maintain towards the court respectful attitude. आपने देखा होगा कोर्ट के अंदर हम जैसे ही एंट्री करते हैं, जज आते हैं तो हम खड़े हो जाते हैं, बाहर निकलते हैं तो ऐसे करके बाहर निकल जाते हैं। ये सब क्या है? These are the respectful attitude. क्या आपके सामने जो जज बैठा है वो क्या कर रहा है, आप उसको रिस्पेक्ट दे रहे हो। अब आप ऐसे तो नहीं बोलते सर नमस्ते, सर हेलो, सर नमस्कार, मैं हूँ एडवोकेट, ऐसे तो नहीं कर सकते आप लोग। कोई एक कॉमन होना चाहिए कि यस, इससे पता चल जाए जज को भी कि यार हाँ हाँ इज्जत दी जा रही है हमें, तो ऐसे करना, या जैसे ही जज साहब कोर्ट के अंदर आए उनके लिए खड़ा, खड़े हो जाना, है ना। तो ये सारी चीज़ें अलग से तो नहीं कर सकते। और कुछ ऐसे वो, ऐसे मान लो आपका आ, जज आपको जानता है तो आप बोलो अरे और भाई फैसला कर देना, no, you can't use such language. You can say जनाब, सर, माय लॉर्ड, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। सो एक रिस्पेक्टफुल बिहेवियर आपका होना चाहिए, राइट। रिस्पेक्टफुल बिहेवियर आपका होना चाहिए। Not to influence decision of a court by illegal और इम्प्रॉपर मीन्स। आपको कोर्ट को इन्फ्लुएंस नहीं करना, कोर्ट को अपनी तरफ नहीं करना किसी तरीके के इलीगल काम को करके या इम्प्रॉपर तरीके से, ठीक है। कोर्ट के अंदर अगर जज न्याय देने वाला है तो आप न्याय लेने वाले हैं, तो वकील कौन होता है? न्याय लेने वाला। तो आपको इलीगल और इम्प्रॉपर काम नहीं करना है, राइट। उसके बाद not to appear matters of pecuniary interest, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ पैसे के लिए ही नहीं, अपने काम पैसा है, लेकिन आपका सबसे पहला काम है कि आपने किसी व्यक्ति की हेल्प करी है, किसी विक्टिम अग्रीव पार्टी को आपने कोर्ट के अंदर रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। To appear in a proper dress code, आपकी ड्रेस कोड पूरी होनी चाहिए। You make sure to wear black coat, black pants, white shirt and your band.
जो हमारी पहचान है, हमारा बैंड, वो ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। Not to wear bands और गाउन्स इन पब्लिक प्लेसेस, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ किसकी है, कोर्ट की आपकी वेशभूषा है। आप बैंड्स और गाउन्स पहन के you can't go to the hotel, pubs, desk और any other place in a garden, कहीं घूमने वहाँ नहीं जा सकते, बिकॉज वो ethically it's not look good. अच्छा नहीं लगेगा ना बैंड और कोट और गाउन पहन के हम चल रहे हैं पार्क के अंदर, नो, अच्छा नहीं लगेगा। वो ड्रेस केवल कोर्ट में प्रेजेंट होने के लिए बनाई गई है, तो आप वहीं पहनेंगे। अगर आप ऐसा करते हैं, ये करते हैं, तो आप मिसकंडक्ट के अंदर आते हैं, तो बाहर पहन के नहीं घूमने का। उसके बाद refuse to appear in front of relation. आपके अगर कोई रिश्तेदार हैं कोर्ट के अंदर, जैसे जजेस भी होते हैं और कोई, तो आप वहाँ रिफ्यूज़ करेंगे कि भाई ताकि कोई बायसनेस ना हो किसी भी तरीके के, तो आप वहाँ रिफ्यूज़ नहीं करेंगे। अगर आपकी जान पहचान है या कुछ और है तो आप बहुत ही सीमलेसली इस चीज़ को करेंगे, राइट। फिर उसके बाद एडवोकेट्स की क्या-क्या ड्यूटी है अपने क्लाइंट के प्रति, अपने क्लाइंट के प्रति क्या है ड्यूटी, चलिए उसके बारे में ये हमने टुवर्ड्स द कोर्ट पढ़ लिया, टुवर्ड्स द, um, काउंसिल पढ़ लिया, अभी हम पढ़ेंगे टुवर्ड्स द क्लाइंट, अपने क्लाइंट के प्रति क्या उसकी ड्यूटीज हैं। Not ordinary withdraw from serving a client once he agreed to serve them. एक बार अगर उसने अग्री कर दिया है कि ठीक है मैं आपका साथ दूंगा, आपके लिए केस को कंटेस्ट करूंगा, तो उसको विड्रॉ नहीं करेगा, खुद ये नहीं कहेगा। क्लाइंट चला जाए आपके ना काम करने की वजह से, दैट इज दी अलग पार्ट, बट आप ये नहीं कहेंगे कि अब मैं तेरा केस नहीं लड़ रहा। एक क्लाइंट आपको फीस दे चुका है, आपके पास आ चुका है, आपके ऊपर विश्वास कर कर चुका है, you can't do this thing in between. तो एक बार जिसका केस आपने ले लिया उसको आपने पूरा ही करना है with due honesty and determination के साथ। उसके बाद not to appear in a case which he has a witness, ठीक है, उस अपीयर, उस केस में अपीयर नहीं होगा जिसमें वो विटनेस है। To uphold the interest of his client by all fair and honourable means, जो भी क्लाइंट का इंटरेस्ट है, केस है, उसको कैसे करेगा, फेयर तरीके से लड़ेगा, ऑनेस्टी से लड़ेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया एक ऑनरेबल मैनर से बढ़ेगा। And the advocate should not by any means, किसी भी तरीके से, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, कोई भी कम्युनिकेशन क्लाइंट की बाहर नहीं खोलेगा। एक क्लाइंट जब उसके पास आया है, कुछ सच बोलता है, कुछ बातें बताता है और वकील के ऊपर विश्वास करके बताता है, तो एक वकील, an advocate is not allowed to leak, to disclose directly और indirectly any privilege communication between the client and the advocate. तो यानी कि इसको हम वैसे भी कहाँ पढ़ते हैं, प्रिविलेज कॉन, प्रिविलेज कम्युनिकेशन में, कि बाहर नहीं लेके जाया जा सकता, राइट, बाहर लीक नहीं कर सकते। ये भी ethics के अंदर आता है, ethics के अंदर आता है। नाउ ओपोनेंट एडवोकेट की ड्यूटी, जो ऑपोजिट्स हैं, ऑपोजिट लॉयर है, ऑपोजिट पार्टी है, उनके टुवर्ड्स क्या है एक अधिवक्ता की जिम्मेदारियाँ, क्या है ड्यूटीज। नंबर वन, एडवोकेट कभी भी shall not in any way communicate और negotiate upon the subject matter of the controversy with any party represented by the advocate except through that advocate. किसी भी तरीके से जैसे होता ना, बिक नहीं जाएगा, ऐसा नहीं कि उससे पैसे ले लिए तो आप उसके लिए ढंग से केस ही ना लड़ो, तो आप इस तरह की चीज़ें नहीं कर सकते। भगवान भी माफ़ नहीं करता अगर आप ऐसा करते हो तो, बिक जाते हैं तो पैसों के चक्कर में, है ना। तो एन एडवोकेट शैल नॉट किसी भी तरीके से कम्युनिकेट नहीं करेगा, नेगोशिएट नहीं करेगा जो भी सब्जेक्ट मैटर है कंट्रोवर्सी से रिलेटेड किसमें जिसको वो कर रहा है। हाँ, कई बार ऐसा होता है कि सेटलमेंट हो सकता है, यस, अगर यहाँ पर एक्सेप्शन क्या है, अगर आप सेटलमेंट करा देते हो किसी पार्टी का, किसी पार्टी का कॉम्प्रोमाइज़ करा सकते हो, इसमें भी आप उसका भलाई कर रहे हो कि लिटिगेशन आगे चलेगी तो लिटिगेशन से और भी ज़्यादा होता है, पेक्यूनरी वेस्ट होता है, हरासमेंट होती है, उन सब चीज़ों से बचा के अगर आप सेटल करवा रहे हो मामला, ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप डिस्प्यूट किसी के रिजॉल्व करवा रहे हो, दैट इज़ गुड इनफ। उसके बाद there are various other duties and rules जो कि एडवोकेट को है, जैसे कि non compliance to any stated rules by an advocate would be considered the professional misconduct, यानी कि जो कंडक्ट्स यहाँ पर बताए हुए हैं उसके अगेंस्ट नहीं जाना तो वो मिसकंडक्ट हो जाएगा। So an advocate should have to follow क्या, all the conducts given under the given under the professional ethics और Advocates Act, राइट। अब बात करते हैं, अभी तक हमने बात कर ली क्या करना चाहिए क्या करना चाहिए। अभी तक हमने ये भी पढ़ा कि मिसकंडक्ट की डेफिनेशन कहीं पे भी नहीं दी हुई है, not even on bar council rules, advocate acts, कहीं पे भी नहीं दी हुई है। तो थोड़ा सा professional misconduct के बारे में अब हम लोग पढ़ते हैं कि क्या होता है। Professional misconduct इज कहीं पे भी नहीं डिफाइन किया गया और इसके एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन भी नहीं बन सकती। ये कहाँ से आया है? This makes the precedent in this particular matter not only reliable source understanding the meaning of professional ethics. तो यहाँ कहाँ से आया है? प्रेसिडेंट से आया है। कुछ ऐसे केसेस आए जहाँ पर वकील की मिसकंडक्ट डिसाइड किया गया कि एक वकील को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और उससे हमें पता चल गया कि क्यों कौन कौन सी चीज़ें मिसकंडक्ट में आएगी। तो वो हम किसके साथ पढ़ेंगे? केस लॉज के साथ पढ़ेंगे। कैसे पता चलेगा? मिसकंडक्ट वैसे तो समझ में नहीं आएगा क्योंकि एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन नहीं है, लेकिन हम केस लॉज के थ्रू पढ़ सकते हैं। So now the important case laws of the advocates act.
राइट। आगे चलते हैं। अब एक केस है दोस्तों, state of Punjab versus Ram Singh ex constable. क्या है ये केस है, ठीक है। The Supreme Court had observed, Supreme Court ने इस केस में क्या ऑब्जर्व किया था कि misconduct in office may be defined as unlawful behaviour और neglect by a public officer. किसी भी ऑफिस के अंदर क्या करना, मिसकंडक्ट करना, राइट, अनलॉफुल बिहेवियर करना और neglect by a public officer by which rights of a party have been affected. जहां पर किसी पार्टी के राइट्स क्या हो रहे हैं, अफेक्ट हो रहे हैं, वॉयलेट हो रहे हैं। Further the court had observe the professional misconduct के अंदर कोर्ट ने यह ऑब्जर्व किया कि क्या क्या मिसकंडक्ट हो सकते हैं। नंबर वन, मॉरल टर्पिट्यूड। मतलब पता है टर्पिट्यूड का, what is the meaning of turpitude? ये कोर्ट ने ऑब्जर्वेशंस दी थी इस केस के अंदर, बताती हूँ, बताओ पहले आप। फिर इम्प्रॉपर और रॉन्गफुल बिहेवियर, किसी भी तरीके का इनअप्रोप्रिएट, इम्प्रॉपर, रॉन्गफुल, गलत बिहेव करना किसी के साथ। उसके बाद unlawful behaviour, wilful in character, खुद में ही गलत इंटेंशन थी। अब फॉरबिडन एक्ट, law जो फॉरबिड करता है उस एक्ट को कर रहे हैं, ट्रांसग्रेशन कर रहे हैं, केयरलेसनेस दिखा रहे हैं, नेग्लिजेंस दिखा रहे हैं in the performance of duty, अपनी परफॉर्मेंस को करने के लिए बिना प्रिपेयर करे कोर्ट में लड़ने के लिए जा रहे हो तो क्लाइंट का तो नुकसान होगा ही। बिना मेहनत करे, बिना केस को जाने आर्ग्यूमेंट कर रहे हो तो लॉस तो होगा ही। कैसे जीत पाओगे केस? नहीं जीत पाओगे। And to act complaint of bears forbidden quality और द कैरेक्टर। तो ये कुछ चीज़ें, ये कुछ चीज़ें कहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बताई थी regarding the misconduct, regarding the misconduct. चलिए तो आगे हम बात करते हैं इम्प्रॉपर रॉन्गफुल टर्पिट्यूड के बारे में। क्या होता है ये टर्पिट्यूड? तो ये हमारे the moral turpitude is an act और बिहेवियर, ये एक ऐसा एक्ट है, ऐसा बिहेवियर है जो कि क्या करता है, सेंटिमेंट्स और एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड्स को वॉयलेट करता है। क्या करता है, जो भी हमारे कम्युनिटी के स्टैंडर्ड्स हैं उसको वॉयलेट करता है, उसको वॉयलेट करता है, उसके सेंटिमेंट्स के साथ खिलवाड़ करता है, भावनाओं के साथ। वेरी गुड, है ना। यस, कई बार एडवो मतलब मैं बोलूँगी कि हाँ, कई बार क्या होता है भाई पी के चले गए तो अच्छी बात नहीं है, अच्छी बात नहीं है ना।
है ना। उसके बाद एंड ये कौन सा सेक्शन है, इंपॉर्टेंट सेक्शन 24A of advocate act बोलता है कि कोई भी person, no person shall be admitted as an advocate on a state roll अगर वो कन्विक्ट हो गया होगा किसी ऑफेंस में जो कि मॉरल टर्पिट्यूड का है, जो कि क्या है, मॉरल टर्पिट्यूड में कन्विक्शन जिसको हो रखी होगी वो उसको स्टेट बार काउंसिल एनरोलमेंट नहीं देगी। यानी कि अधमता, टर्पिट्यूड का मतलब क्या है, अधमता, अधर्म कोई काम करना, गलत कोई काम कर देना, है ना, राइट, इमोरल कोई काम कर देना। ओके, एंड खुद कोई देखा है, यस वेरी गुड। उसके बाद further if such moral turpitude is committed by a person who is already enrolled, आप चलो एनरोलमेंट उसको नहीं मिलेगा, एक बंदा जो ऑलरेडी इनरोल्ड है तो उसका जो बार काउंसिल से डिसिप्लिनरी कमेटी बैठेगी और वो मैटर को इम्पोज करेगी और सूटेबल पनिशमेंट देगी, और इसके अंदर उस पनिशमेंट के अंदर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लाइसेंस रद्द भी हो सकता है, कैंसिल भी हो सकता है। ठीक है जी, आगे चलते हैं। As stated by justice K Ramaswamy, honourable justice K S Ramaswamy ने बोला था इस केस के अंदर कि मैं ये कहता हूं कि जो इम्प्रॉपर या फिर रॉन्गफुल बिहेवियर है या अनलॉफुल बिहेवियर है, जो मैंने आपको पीछे पॉइंट्स बताए वो जजमेंट के पॉइंट्स बताए थे, नेचर डन डेलिबरेटरी, जानबूझ के करता है एक प्रोफेशनल पर्सन, तो वो professional misconduct के अंदर आएगा। सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था। इंपॉर्टेंट केस, जस्टिस का नाम याद रख लो, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। Next, further performing any forbidden act और transgression established by definite rule, जो डेफिनेट रूल बता दिए गए हैं भाई ये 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 करना है फॉलो, उनसे हट के करता है, law को प्रोहिबिट कर, law को कॉन्ट्रारी काम करता है, law को फॉरबिड करता है, तो वो भी professional misconduct के अंदर आएगा, वो भी professional misconduct के अंदर आएगा। अब एक और चीज पढ़ते हैं, डिसिप्लिनरी कमेटी। आपने बहुत अभी किस्से हुए हापुड़ में, जैसे हापुड़ का किस्सा यूपी का देखा होगा कि एडवोकेट्स क्या चले जाते हैं, स्ट्राइक पे चले जाते हैं, कुछ और चीज़ होती है, कोई मुद्दा आ जाता है, अब कोई एडवोकेट है जो फेक केसेस, फेक पीआईएल डाल रहा है उसके ऊपर, तो एक डिसिप्लिनरी कमेटी ये होती है जो एक पर्टिकुलर मैटर की जांच करती है, उसके तथ्य, उसके फैक्ट्स, उसकी चीज़ों को निकालती है, और ये डिसिप्लिनरी कमेटी फिर एक सारी चीज़ों को एकजुट करके एक फैसला लेती है कि ये जो मुद्दा है, कोई, कोई भी एक्स वाई जेड मुद्दा है, ठीक है, प्रोटेक्शन, एडवोकेट प्रोटेक्शन बिल का मुद्दा है और कोई मुद्दा है, ठीक है, स्टेट वाइज किसी दिक्कत है, तो ये डिसिप्लिनरी कमेटी जो बनाती है bar council of India advocates act के तहत, वो काम करती है अलग-अलग मुद्दों के ऊपर और अपना फैसला और अपनी सजेशंस, रिकमेंडेशंस देती है, जिसको कि, जिसको भी वो आंसरेबल होती है डिसिप्लिनरी कमेटी।
Right. The bar council performs a regulatory function. एक ये फंक्शन है बार काउंसिल का, क्या करके प्रोफेशनल कंडक्ट के स्टैंडर्ड्स को बनाए रखने के लिए, एटिकेट को एक्सरसाइज करने के लिए, disciplinary jurisdiction of the bar. इसके मेंबर्स हो सकते हैं अलग-अलग, वो चाहे तो कोई भी कमेटी बना सकती है और इसके मेंबर्स को भी डिसाइड कर सकती है अकॉर्डिंग कि कहाँ पे कोई मैटर अराइज हुआ है, कहाँ पे दिक्कत है, तो वहाँ के, अ, ये कमेटी मेंबर्स को बना सकती है ताकि वो उस मुद्दे की जाँच कर सके, इन्वेस्टिगेट कर सके, सारी चीज़ों को देखते हुए एक जहाँ पर रिकमेंडेशन दे सके, भैया ये ये कर सकते हैं, सजेशंस दे सके। And the council also set standards for the legal education. अब लीगल एजुकेशन के स्टैंडर्ड सेट करने के लिए चक्कर में तो AIBE हो रहा है, है ना, ताकि ये क्या है, एक स्टैंडर्ड टेस्ट है कि लीगल एजुकेशन आप लोग पढ़ के आए हो, आपको कितना आता है उसी का तो टेस्ट है, इंटेलिजेंस टेस्ट है, राइट। तो ये and grants the recognition to the university, जैसे कौन सी यूनिवर्सिटी काबिल है, एफिलिएशन दे देना, अथॉरिटीज दे देना law कराने की, कौन कराएगा, serve as a disqualification of enrolment as a advocate. तो ऐसी कमेटीज हैं जो सारे rules and regulation, facts and circumstances को केटर करती है और आगे, अ, किसी भी जिसके ऊपर भी वो आंसरेबल होती है उसको ये रिपोर्ट दायर करती है। So these are the disciplinary committees. To exercise disciplinary jurisdiction, Bar Council of India her state के अंदर, हर स्टेट के, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिसिप्लिनरी कमेटी की को बना सकती है। और सेक्शन नाइन, सेक्शन 9 बात करता है advocate act का, जो ये बताता है कि every bar council shall consist of disciplinary committee. Her bar council के अंदर जो भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर है डिसिप्लिनरी कमेटी होगी या एट अ टाइम अगर जरूरत होगी तो बन जाएगी, right. Two shall be persons elected by the bar council from among its member. The third be a person co-opted होना चाहिए, वो persons change हो सकते हैं। Advocate who possesses the qualification of specified proviso subsection 2, 3, या person who has been advocate of a state role 10 years, senior advocate की हो सकती है कमेटी, या कोई प्रेसिडेंट है, कोई सेक्रेटरी है, कोई बार काउंसिल के अंदर, आ, पोस्ट पर है, वो हो सकते हैं। And the senior most among the three shall appointed as a chairman. जो सबसे ज़्यादा सीनियर होगा इन सब में से उसको चेयरमैन ऑफ द कमेटी बना दिया जाएगा, है ना। जैसे यूपी में एक कमेटी बना दी गई जो इस मामले को पूरा देखेगी। एक एडवोकेट था, वो फेक पीआईएल, अ, सुप्रीम कोर्ट में लगाता था और Judiciary को बदनाम करता था कि इसकी अपॉइंटमेंट झूठी है, ये झूठा जज है, ये फ्रॉड जज है, ऐसे ऐसे करके क्या करता था, पीआईएल लगा देता था और, अ, पोस्ट कर देता था और फेमस हो जाता था। अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या करा, उसके ऊपर डिसिप्लिनरी कमेटी बना दी कि जाँच करो ये वकील है कौन, Judiciary को कैसे बदनाम करता है ये फेक पीआईएल्स डाल के। तो ऐसी जांचों के लिए क्या बनाया जा सकता है, डिसिप्लिनरी कमेटी बनाई जा सकती है।
वो इसलिए नहीं कराते, इसलिए नहीं कराते क्योंकि वो मर्जी है। अगर आपको किसी और जगह पर नहीं देना एग्जाम, अगर आपको और जगह पर प्रैक्टिस नहीं करनी तो आप मत दो, रिन्यू करवाते रहो। तो ये चीज़ है। अब आगे बात करते हैं सेक्शन 35, इंपॉर्टेंट सेक्शन है advocate act का, deals with the punishment of advocate. ये पनिशमेंट के बारे में बात करता है, कोई भी वकील मिसकंडक्ट अगर करता है, कोई भी वकील क्या करता है, अगर मिसकंडक्ट करता है तो उसकी पनिशमेंट के बारे में बात करता है। और disciplinary powers, disciplinary powers of the bar council के बारे में जो बात करता है। 35(2 बात करता है where the receipt of complaint, अगर किसी भी वकील के खिलाफ कोई कंप्लेंट आती है, otherwise the state bar council has a reason to believe, और स्टेट बार काउंसिल को लगता है कि हाँ इस एडवोकेट ने क्या किया है, अपने एनरोलमेंट में होते होते, जब तक ये एनरोल्ड है अपने रोल में होते होते कोई गिल्टी किया है इसने, इसने कोई का मतलब मेरे मुंह से निकला था, कोई कांड किया है इसने, <laughs> कोई मिसकंडक्ट किया है इसने, Professional और अदर मिसकंडक्ट किया है, it shall be refer to the case for disposal to a disciplinary committee. तो जो डिसिप्लिनरी कमेटी उसके ऊपर बैठेगी वो केस को डिस्पोज करेगी एंड अकॉर्डिंग टू it उसको पनिशमेंट दे देगी या उसका लाइसेंस रद्द कर देना, कुछ टाइम के लिए टेम्परेरी सस्पेंड कर देना। There are lot of punishments जो कि दी जा सकती है according to the case and circumstances, facts of the particular case, of the particular case. आगे बात करते हैं हम लोग, अ, और कमेटी के बारे में। क्या कर सकती है डिसिप्लिनरी कमेटी, क्या कर सकती है, एक डेट फिक्स करेगी, हियर करेगी एडवोकेट से या जो भी कंप्लेनेंट होगा वो देखेगा, उनको नोटिस करेगा और advocate general of the state के पास रिपोर्ट जमा करा देंगे। The disciplinary committee of state bar council advocate को क्या देगी, अपॉर्चुनिटी देगी कि उसको सुना जाए और उसके बाद सारे एविडेंसेस को, सबूतों को देखते हुए एक डिसीजन दे दिया जाए। और वो क्या कर सकती है, अगर नहीं लगता कि वकील के खिलाफ भी तो बहुत लोग झूठी कंप्लेंट कर देते हैं वकील को फंसाने के लिए, तो डिसमिस कर देगी कंप्लेंट, प्रोसीडिंग इनिशिएट कर देगी, स्टेट बार काउंसिल को कर देगी या डायरेक्ट कर देगी प्रोसीडिंग को फाइल, रेप्रीमेंड द एडवोकेट, किसी तरीके से लाइसेंस उसका सस्पेंड कर देगी, ठीक है, डीम अगर उसको सही लगता है, या फिर स्टेट रोल से एडवोकेट का नाम रिमूव कर देगी, टेम्परेरी या परमानेंट क्या कर देगी, उसको, उसको लाइसेंस को रद्द कर देगी। तो ये है, लेकिन ये सब कुछ फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस पर बात बेस करता है। आगे बात करते हैं सेक्शन नंबर 36 के बारे में भी बात करेंगे हम लोग। The bar council of India has disciplinary powers. Disciplinary committee क्या करेगी, अगर कोई भी केस को, कोई भी कंप्लेंट को जब डिस्पोज करेगी यानी कि खत्म करेगी, तो वो सेक्शन 35 के प्रोसीजर को फॉलो करते ही खत्म करेगी। Shall have to observe the same procedure, procedure which is let down in section number 35 of Advocates Act.
उसके बाद फिर बार काउंसिल ऑफ India क्या करेगा, नोटिस देगा, also attorney general of India को देगा, स्टेट बार काउंसिल को देगा और advocate general of the state को देगा। यानी कि जब एक किसी का लाइसेंस परमानेंटली रद्द होगा तो इन सब की इन्वॉल्वमेंट वहां पर आ जाएगी। Advocate general of the state, advocate general of the, of India, ये सारे लोग वहां पर आ जाएंगे। एनी पर्सन जो भी अग्रीव होगा डिसिप्लिनरी कमेटी के नज़रों में ऑफ स्टेट बार काउंसिल जो 35 में होगा, may advocate general state may within 60 days of date communication of the order to him appeal to the Bar Council of India. उसके बाद 60 डेज के लिए, 60 डेज तक का लिमिटेशन पीरियड है कि वो अपील में जा सकता है। अपील में कहाँ जाएगा? बार काउंसिल ऑफ India के पास, अंडर सेक्शन 37 के अंदर। तो अपील का सेक्शन 37 है। Such appeal shall be heard by the disciplinary committee of Bar Council of India. Bar Council India की जो डिसिप्लिनरी कमेटी होगी वो सुनेगी अगर वकील के खिलाफ या कोई भी कंप्लेनेंट है। And the further any person who is still aggrieved, जो स्टिल अभी भी अग्रीव है, राइट, डिसिप्लिनरी कमेटी के बाद भी, तो 36, 37 और the attorney general of India as the case may be, he may with the 60 days of date which is order is communicated to him prefer to appeal to फिर सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। तो उसके पास भी यहाँ पर क्या है, सुप्रीम कोर्ट तक जाने की क्या है, पूरी पूरी, अ, फैसिलिटी है उसके पास, राइट। पहले बार काउंट, पहले स्टेट बार काउंसिल में जाएगा, फिर बार काउंसिल ऑफ India में जाएगा, एंड then सुप्रीम कोर्ट भी जा सकता है। And Supreme Court pass such order including varying punishment awarded by the disciplinary committee thereon it deems fit. तो सुप्रीम कोर्ट अब जो फैसला लेगा वो माननीय होगा। तो क्या ये सारी चीजें आपको पता थी? बताइए मुझे, क्या पता थी आज तक आपको ये सारी चीजें? आगे, आगे अप्लाई कर सकता है फर्दर कोर्ट के अंदर, उसको लगता है कि भाई ये फैसला सही नहीं हुआ है तो वो आगे कोर्ट पे जा सकता है। बताया तो था मैंने सीपीसी के अंदर। वेरी गुड, वेरी गुड। चलो तो अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट केस लॉज के बारे में। तो दो केस लॉज मैंने ऊपर बता दिए थे, अब ये कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं। सबसे पहले है state versus Lalit Mohan Nanda. State versus Lalit Mohan Nanda, इस केस में क्या हुआ था? It is the duty of advocate to uphold the interest. अपने क्लाइंट का इंटरेस्ट, क्लाइंट का काम फेयर तरीके से करेगा और ऑनेस्ट तरीके से करेगा। मैंने क्या कहा था कि आपको मिसकंडक्ट और कंडक्ट नहीं बताया हुआ, केस लॉस के थ्रू, प्रेसिडेंट्स के थ्रू हमें पता चला what should be done and what should not be done, क्या करना है क्या नहीं करना। And opposite happened. The point consideration in this case में क्या हुआ था, जो ये नंदा था, मिस्टर नंदा था, ये गिल्टी था Professional Misconduct में। जो ये नंदा था ये गिल्टी था Professional Misconduct में कि इसने ब्रीच किया था प्रोफेशनल, अ, कंडक्ट एडवोकेट्स को 15A को, बार काउंसिल ऑफ एक्ट 1926 को इसने क्या किया था, ब्रीच किया था। तो ऑनरेबल ओडिशा हाई कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया, ये केस ओडिशा का है, और ये वहां पर ऑब्जर्व किया कि that advocate Lalit Mohan Nanda ये जो ललित मोहन नंदा था ये गिल्टी पाया गया Professional Misconduct का, क्योंकि इन्होंने क्या किया, इन्होंने चेंजिंग साइड, साइड चेंज कर ली। पहले ये किसी एक के क्लाइंट थे और फिर उसके ऑपोजिट के ही क्लाइंट बन गए, तो ऑब्वियसली केस सारा लूज कर दिया एक बंदे का तो। And he had appeared for the opposite party for the same case and after appearing for the first party. तो इसके लिए यहाँ पर इनको सजा भी दी गई, पनिशमेंट भी दी गई और ये कहा गया the duty of upholding the interest of client was breached. तो एक ये केस है स्टेट वर्सेस ललित मोहन नंदा। आगे चलते हैं अगले केस की तरफ, शंभू राम यादव वर्सेस हनुम दास खत्री। शंभू राम यादव वर्सेस हनुम दास खत्री। इस केस में क्या किया गया था, जो द रिस्पोंडेंट था उसने एक ल-, लिखा, लेटर लिखा अपने क्लाइंट को और पूछा him to ask him to bribe the जज so that he could help the client to win the case. इसने कहा कि क्या आप जज को पैसे दे दोगे अगर केस जीतना है तो। जज की रिश्वत का मामला था, जज की रिश्वत का मामला था। And the respondent held guilty here misconduct under section 35। इसने क्या कहा कि जज को इतना पैसा दे दो, और फिर इस बात को सुन के स्टेट बार काउंसिल ने उसको सस्पेंड कर दिया 2 साल के लिए। 2 साल के लिए उसका लाइसेंस क्या कर दिया, सस्पेंड कर दिया। फिर उसके ऊपर डिसिप्लिनरी कमेटी को बिठाया और 31 जुलाई 1999 को डिसिप्लिनरी कमेटी ने क्या किया, कंप्राइजिंग 3 लोग थे इसमें, पनिशमेंट दे दी रिस्पोंडेंट की, उसका नाम रोल ऑफ एडवोकेट से हटा दिया गया और उसको परमानेंटली बार कर दिया प्रैक्टिस करने से। फिर उसके बाद ये रिस्पोंडेंट कहाँ चला गया, सुप्रीम कोर्ट चला गया अपील लेकर। सुप्रीम कोर्ट चला गया कि मुझे टेम्परेरी रद्द ना करे। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अपहेल्ड डिसीजन किया बार काउंसिल ऑफ India, और लीगल प्रोफेशन इज नॉट, उन्होंने बोला कि जो लीगल प्रोफेशन है या जस्टिस है कोई ट्रेड और बिजनेस नहीं है कि आप पैसा लेके न्याय को खरीद लो, पैसा लेके आप जज से सेटिंग करके कोई भी, अ, फैसला ले लो, वो नहीं है, और it is a noble profession. तो सुप्रीम कोर्ट ने भी क्या किया, अ, डिसिप्लिनरी कमेटी का साथ देते हुए ये कहा कि न्याय बिकाऊ नहीं है। ठीक है जी, तो ये सारी चीजें हुई इस केस के अंदर। आगे चलते हैं, emperor versus KC, emperor versus KC का केस है। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि इन्होंने क्या करा, कुछ घी के, घी के टिन्स, घी के बर्तमान were kept under the custody of Bajrang Lal Marwari as it was seized by municipal authorities Katwa for being adulterated. क्या किया गया, रख दिए गए घी के कुछ डब्बे किसके, बजरंग लाल मारवाड़ी के पास। एडवोकेट, एडवोकेट ने फॉल्सली बजरंग लाल मनवर को कहा that the sub divisional officer Katwa, उसने ऑर्डर किया है कि tins be handed over the owner. Here the honourable Calcutta high court का ये केस है। उन्होंने कहा advocate was guilty of misconduct for furnishing false information, झूठी इंफॉर्मेशन दी इसने, और क्या किया, इसके लिए इसको इस केस में पनिशमेंट भी दी गई। कैलकाटा हाई कोर्ट का केस है एम्परर वर्सेस केसी का।
आगे चलते हैं। When advocate collects money from, एक केस है LC Goyal versus Suresh Joshi, LC Goyal versus Suresh Joshi. यहाँ पे क्या था, ये जो अधिवक्ता थे, जो वकील साहब थे, ये क्या कर रहे थे, आ, पैसा कलेक्ट कर रहे थे अपने क्लाइंट से, और, अ, clients for the court purposes, झूठ बोलते थे कि कोर्ट में ये फीस लगेगी, कोर्ट में इतने पैसे लगेंगे, और अपने क्लाइंट से कोर्ट के नाम पर झूठे पैसे इकट्ठे करते थे और उसे मिसयूज करते थे। इसको कहा गया मिस अप्रोप्रिएशन और Professional Misconduct के अंदर आया गया। इस केस में क्या हुआ था कि एडवोकेट जो था उसने क्या किया, पैसे लिए कोर्ट फी के नाम पे, झूठे पैसे लिए, ज़्यादा ज़्यादा फीस बताई, और appellant had misappropriate the sum of पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपए करके उसने झूठ कोर्ट फीस ली। फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उसको क्या माना, गिल्टी माना, और ये माना कि इस बंदे ने क्या किया है, Professional Misconduct किया है इस बंदे ने। A legal profession is, supreme court ने कहा कि लीगल प्रोफेशन एक नोबल प्रोफेशन है, हाई ट्रेडिशंस है, और एडवोकेट से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि इस ट्रेडिशंस को वो फॉलो करे, कॉम्प्लाई करे, professional ethics को पूरा करे, एटिक्वेट्स को यहाँ पर फॉलो करे। लेकिन यहाँ पर इस बंदे ने कोर्ट के नाम पर, Judiciary के नाम पर झूठे पैसे लिए, इसलिए हम उसको सजा देते हैं। इस तरीके के हंड्रेड ऑफ केसेस हैं where the advocates are not complying with the norms of professional ethics and conduct. तो हम ये बात कहना चाहते हैं कि इस तरीके से कोर्ट के नाम पर झूठी तरीके के फीस पैसे ना लिए जाएँ। है ना, सारे केसेस एक दूसरे से अलग। इस केस का नाम था एलसी गोयल वर्सेस सुरेश जोशी। हाँ, तो अगर आपको लगता है, इफ यू हैव प्रूफ, यहाँ पे कमेंट आया कि मैम बहुत सारे एडवोकेट्स ऐसी चीज़ें करते हैं, झूठ बोलते हैं, तो अगर आपके पास प्रूफ है उसने झूठी कोर्ट फीस ली है, मान लो लगानी इतनी थी दस हज़ार, उसने आपसे पच्चीस हज़ार मांग लिए, तो वो बिल्कुल ले सकता है कि देखो इसने कोर्ट फी के पैसे मुझसे इतने डिमांड किए, तो यस यू कैन कंप्लेंट। उसके बाद एक रीसेंट सिनेरियो, अब रीसेंट सिनेरियो की बात करते हैं, कोविड के टाइम पे क्या-क्या नहीं हुआ, कुछ याद दिलाऊं कि जहां पर वर्चुअल हियरिंग्स हो रही थी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो रही थी, और एडवोकेट क्या कर रहे थे, नीचे ब्रश करते हुए पाए गए, खाना खाते हुए पाए गए, और वीडियो चल रही है वहां पे, है, या नीचे क्या पहना हुआ है, निक्कर पहना हुआ है, शॉर्ट्स पहना हुआ है, और ऊपर कोट पहन के आ गए जी, सुबह उठे और आ गए, पीछे बच्चे रो रहे हैं, पीछे कुछ कुछ हो रहा है, क्या कुछ देखने को नहीं मिला अगर आपने कोविड के दौरान प्रैक्टिस की है तो, है ना। तो in recent scenario, while online hearing taking place due to COVID-19 virus, many cases of professional misconduct आए, है ना। बहुत डांटे भी लगाई, अब क्या कर सकते थे यार, कोविड का टाइम था, everybody was new to the technology, so डांटे बड़ी पड़ती थी, बहुत डांट पड़ती थी, जज एकदम झड़प, झड़प लगा देते थे, है ना। क्या कुछ नहीं हुआ, वो देखा था एक वीडियो वायरल, वो ऐसे ऐसे ब्रश कर रहा है और वो वीडियो ऑन है, उसको इसको पता ही नहीं है भाई, मतलब फनी सीन्स है, अ, कोविड के दौरान। तो ऑनरेबल कोर्ट के सामने कैजुअल मैनर में आ जाते थे जो वाकई मिसकंडक्ट उन्होंने किया। A senior advocate smoking hookah live virtual hearing में, हाँ ये भी केस था कि एक एडवोकेट साहब क्या कर रहे थे, हुक्का पी रहे थे और वीडियो ऑन थी उनको, उनको पता ही नहीं था कि उनकी वीडियो ऑन है, and everybody was watching him कि यार ये बंदा तो बैठकर हुक्का पी रहा है।
है ना, and live hearing before the Rajasthan High Court, and this such things are not expected from person who is into the noble profession. कितनी बेइज्जती हुई थी, कितनी <laughs> इंसल्ट हुई थी इस दौरान Advocates की, आई कांट टेल यू। एक आधे किस्से आप बताओ, अगर कोविड के दौरान अगर आप, आपने कहीं कोई वीडियो देखी हो कि जहाँ पर Advocates की इस तरीके से हरकतें सामने आई, तो do let me know in the comment section below. Discuss करते हैं, मैं सभी के कमेंट्स का रिप्लाई भी करूँगी, है ना। चलिए, तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों जहाँ पर हमने बात करी। एंड रही बात कंक्लूजन की, कंक्लूजन ये है कि एक अधिवक्ता की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो अपने क्लाइंट्स को जज्बे के साथ, ऑनेस्टी के साथ प्रेजेंट करे, कंडक्ट करे, क्योंकि वो ऑफिसर ऑफ द कोर्ट है। उनको ये उपाधि दी गई है कि lawyers are, advocates are the officers of the court. कहाँ लिखा है? Officers of the court. Accordingly they expected, इसीलिए उनसे ये अपेक्षा की जाती है कि वो हाईएस्ट स्टैंडर्ड बताए, किसका? प्रोबिटी एंड ऑनर का, अपनी डिग्निटी को मेंटेन करे, ठीक है। The advocate conduct should reflect their privilege position in the society which derives from the nobility of the profession. तभी हमारे प्रोफेशन की इज्जत होगी और हमारी इज्जत होगी। तो मैं भी आपको ये कहना चाहूँगी, अगर आप एक अच्छे, अच्छे वकील, अ, वकालत करना चाहेंगे इसके बाद, तो एक ऐसे वकील बनिएगा जो ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी और डिग्निटी के लिए याद किया जाए। कमाओ पैसा, वो लोग भी बहुत अच्छे से कमाते हैं। अगर आपके पास नॉलेज है, आपके पास ऑनेस्टी है और आपके पास क्या है, जज्बा है, तो पैसे आप भी कमा सकते हैं, सब कमा सकते हैं, राइट। कोर्ट में आ, अच्छा जी मैम, मैम जज, आ, ओ, ओ, अश्मिता, बड़ा ही गहरा सवाल पूछ लिया यार। इसमें मेरा कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, क्योंकि मैं बताती हूँ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्यों नहीं है। ये सब कुछ आपके मोराल्स के ऊपर, मैं इस क्वेश्चन को रिपीट नहीं करूँगी, ये सब कुछ आपके मोराल्स पर होता है। अगर आप जस्टिस की कुर्सी पर हैं तो आप भगवान की कुर्सी पर हैं, and you should not do that. आप जो करते हैं वो बहुत गलत इंसान है, उन, वो इमोरल इंसान है और उनको कभी भी माफ़ी नहीं मिलेगी। उनको इस कर्म की जो उन्होंने ऐसा किया, रिश्वत ली, रिश्वत लेके न्याय दिया, उनको उनके कर्मों की सज़ा बिल्कुल मिलनी चाहिए। So this is my point of view. But question अच्छा है, कभी अकेले में इस बारे में बात करेंगे, राइट। और यहाँ पर एक as a rule of section was, uh, 7 बात करता है, it shall be duty of advocate to fearlessly uphold the interest of the client all fair and honourable means without regard to any unpleasant consequences himself and there. He shall defend the person accused of a crime regardless of his personal opinion and guilt. और ये भी साथ-साथ एक वकील का धर्म है कि अगर कोई अक्यूज भी उसके सामने आता है जिसने गिल्ट किया होता है, उसको भी वो कोर्ट में पेश करेगा, उसके लिए भी लड़ेगा। अगर अक्यूज के लिए कोई वकील नहीं होगा तो ऐसे तो पता कोई न्याय ही नहीं हो पाएगा। तो वकील उस अक्यूज के लिए भी काम करेगा, उस अक्यूज के लिए भी लॉयल्टी अपने मन के अंदर रखेगा, ऑनेस्टी अपने अंदर रखेगा, and no man should be convicted without the adequate evidence. अगर एविडेंस सामने वाली पार्टी प्रूव कर सकती है तो कर दो, मेरे अक्यूज को भी सजा दे दो।
राइट? तो ये सारे धर्म हैं अधिवक्ताओं के, राइट? मैम एक एडवोकेट कितनी फीस ले सकता है? मर्जी है, मर्जी है, कितनी भी फीस वो ले सकता है। उसकी रेपुटेशन, उसके काम करने के तरीके, उसकी फेम, फेम के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितनी फी ले सकता है। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगी कि every advocate has a responsibility to defend his client. And तक उसको डिफेंड करना है, एंड तक उसके लिए खड़े रहना है, लड़ते रहना है। एंड एक फ्रेज आप सभी को मैं डिस्कस करना चाहूँगी, ये हालाँकि आउट ऑफ द टेक्स्ट आपको समझा रही हूँ, लेकिन समझा रही हूँ, ऑडी अल्ट्रम पार्टम क्या है? Both the parties of have a same right कि वो प्रेजेंट कर सके अपने केस को, डिफेंड कर सके अपने आप को in the court of law. और अगर बात करूं कॉन्स्टिट्यूशन की, तो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 22 क्लॉज 1 बात करता है कि कोई भी पर्सन लीगल प्रैक्टिशनर से के लिए डिनाई नहीं किया जा सकता। हर किसी को अधिकार है कि वो लीगली, अ, प्रैक्टिशनर्स को ले ले, होल्ड करे। And, and which means a duty of advocate, fight करे हर पर्सन के लिए, डिस्पाइट कि वो गिल्ट है, वो इनोसेंट है, हर चीज़ के लिए लॉयल्टी के साथ वो पड़ेगा। निर्भया केस की जजमेंट के बारे में अगर बात करूं तो advocate AP Singh, Advocate AP Singh, who was fighting for a rape accused, condemned to whole society for standing with rapist, इतने बड़े-बड़े क्रिमिनल्स के अगेंस्ट उन्होंने केस लड़ा और न्याय भी दिलाया। और यही पॉइंट ऑफ व्यू है कि उन्होंने जस्टिस करी, अपने काम को बहुत अच्छे तरीके से किया। एक आखिरी चीज, ethics is knowing to be difference between what you have right to do and what is right to do. तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों आज की क्लास में। आई होप आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। कोई भी डाउट है, क्वेरी है, do let me know in the comment section below. और आज के लिए इतना ही। इसी तरह की और one go one shot videos के लिए आप हमारे चैनल Adda247 Judiciary को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे at the rate Apurva Vats, at the rate Apurva Vats. आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ आप सभी से अपने अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद and all the best for your exam.